दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे GDS सेकंड मेरिट लिस्ट के बारे में। इसके साथ ही साथ जो रिमेनिंग स्टेट है जहां पे अभी तक रिजल्ट नहीं आया है, फर्स्ट मेरिट लिस्ट नहीं आई है, तो उनके बारे में बात करेंगे। कब मेरिट लिस्ट आएगी, कब अनाउंस होगी और कितना परसेंट कट ऑफ जा सकता है। इसके अलावा सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट, जिन बच्चों का फर्स्ट मेरिट लिस्ट में सिलेक्शन नहीं हुआ है वो सेकंड मेरिट लिस्ट में कितने परसेंट तक यहाँ पे उम्मीद लगा सकते हैं, सेकंड मेरिट लिस्ट कब तक आ सकती है, साथ ही साथ कितने परसेंट पे उनका सिलेक्शन हो सकता है और total number of merit list कब तक आएगी और किस किस समय आएगी और कितने परसेंट तक नीचे डाउन कट ऑफ रह सकती है। इन सभी बातों पे डिटेल डिस्कशन करेंगे। शुरू से लेके एंड तक इस वीडियो के साथ में बने रहिए ना। GDS वालों के लिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये मैं डिस्कशन करने वाला हूँ। तो जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट क्या है और रिजल्ट यहाँ पे जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट है वो भी यहाँ पे अनाउंस हो चुकी है और आप में से कई लोगों ने रिजल्ट देख लिया भी होगा। अभी यहाँ पे मैं बात करूंगा सेकंड मेरिट लिस्ट की। उससे पहले मैं आपको शॉर्ट में यहाँ पे संक्षेप में आपको ये बता देता हूँ। यहाँ पे आपको इंडियन पोस्ट ऑफिस की वेबसाइट पे जाना है, यहाँ पे आपको देखना है GDS online engagement schedule July 2024 list first. तो ये लिस्ट फर्स्ट है, इसको आप सभी ने देख लिया होगा, रिजल्ट भी चेक कर लिया होगा। मैं यहाँ पे बात करूंगा रिमेनिंग स्टेट जो है उनकी क्या कट ऑफ रह सकती है। साथ ही साथ यहाँ पे जिन स्टेट की कट ऑफ यहाँ पे निकली हुई है, आंध्रा, असम, दिल्ली, गुजरात और ये यहाँ पे देख सकते हो कर्नाटका, केरला, महाराष्ट्र, उड़ीसा, पंजाब, तमिलनाडु, तेलंगाना, वेस्ट बंगाल, ये सभी स्टेट की जो कट ऑफ है उनमें जो रिमेनिंग बच्चे हैं यानी कि जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है उनको अभी क्या करना चाहिए, कितनी उनकी कट ऑफ हो सकती है सेकंड मेरिट लिस्ट में, उसके बारे में थोड़ी सी मैं यहाँ पे आपको जानकारी देता हूँ। सबसे पहले किसी भी एक स्टेट को आप सेलेक्ट कर लीजिए, जैसे कि यहाँ पे मैं इसकी ऑफिशियल जो वेबसाइट है उस पर आपको लेके चलता हूँ। ऑफिशियल वेबसाइट में रिजल्ट ओपन कर लेता हूँ। जैसे कि यहाँ पे आप रिजल्ट देख सकते हो, जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट है उसका यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद में जो भी स्टेट है ये आपके सामने स्क्रीन पे शो हो रहे होंगे। इन स्टेट्स में से किसी एक स्टेट को मैं उठा लेता हूँ और फिर उसके हिसाब से मैं रिमेनिंग जो भी आगे कट ऑफ निकलने वाली है उसके बारे में आपको बता दूंगा। यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो अभी जो कट ऑफ यहाँ पे महाराष्ट्र की मैं खोल के रखा हूँ, महाराष्ट्र सर्किल लिस्ट फर्स्ट। अभी बात करेंगे लिस्ट सेकंड में किन किन बच्चों का नंबर आ सकता है एक्सपेक्टेड अराउंड। यहाँ पे मैं बता देता हूँ आपको। यहाँ पे जो कट ऑफ है ये आप स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा आपको, जो S C, S T, unreserved, O B C, चाहे कोई भी कैटेगरी हो, मैं यहाँ पे स्क्रॉल करके देख पा रहा हूँ। नीचे सबसे लास्ट में आ जाता हूँ, जो कि सबसे लास्ट में कितनी कट ऑफ तक जा चुका है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे सबसे लास्ट में कितने बच्चों का यहाँ पे हुआ है ये आप देख लीजिए, तीन हज़ार एक सौ छियासठ, जिसमें से कि लास्ट में अनरिजर्व्ड और ओबीसी आप देखिए यानी कि 95 तक का यहाँ पे कोटा पूरा हो चुका है। 95% वालों तक का यहाँ पे सिलेक्शन हो चुका है महाराष्ट्र में।
वहीं अगर बात की जाए एससी कैटेगरी की और पीडब्ल्यूडी वालों की, तो वही same similar criteria, PWD C वालों सेक्शन को छोड़ दीजिए, ये रेयर वाला सेक्शन है। यहाँ पे एससी एसटी देख लीजिए, वही 95 96 के अराउंड। तो ये जो सेकेंड लिस्ट आपकी निकलने वाली है, तो कुछ एक बच्चे ये कहते हैं कि सेकंड में अभी 70-80% का सिलेक्शन हो जाएगा, तो ये बिल्कुल गलत है। जैसे कि आप सभी को पता है, 100 बच्चों में से जो 100 में से 100 वाले बच्चे होते हैं वो 4-5 होते हैं। इसके अलावा फिर अगर इसके नीचे जाए 90% वाले, 80% वाले, तो ये फिर क्वांटिटी आपकी बढ़ती जाती है। 70% वाले बच्चे हो सकता है 40 बच्चे हो, 80% वाले 30 हो, तो ऐसे करके जो कट ऑफ रहेगी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। सेकंड मेरिट लिस्ट में आपकी 89, 88 के आसपास, इससे नीचे नहीं जाने वाली, ये ध्यान रख लेना। क्लियर बता रहा हूँ मैं आपको। ये आप सोच के बैठे हो कि कम कट ऑफ वालों का, यहाँ पे अभी जो नीचे वाले बच्चे होते हैं ना, जो 90 के पास वाले, वो इससे भी ज़्यादा होते हैं, और 80 के आसपास वाले बच्चे तो सबसे ज़्यादा होते हैं। तो ये मान के चलना आपकी जो कट ऑफ है वो 85 टू 90, ये 85 भी में हो सकता है, चांसेस बहुत कम है, लेकिन 85 टू 90, 95 के आसपास या फिर 90 से 95 के आसपास कर लीजिए, इससे कम कट ऑफ बिल्कुल नहीं जाएगी। इस रीजन की मैं महाराष्ट्र रीजन की बात कर रहा हूँ। वहीं दोस्तों यहाँ पे एक और मैं आपको स्टेट लेके बता देता हूँ, जैसे कि असम है। असम में अभी जो रिजल्ट आया है, फिर फर्स्ट मेरिट लिस्ट आई है, उसमें आप देखिए क्या नज़ारा है। बिल्कुल यहाँ पे कट ऑफ नीचे स्क्रॉल करके मैं आपको बता देता हूँ। असम में यहाँ पे अनरिजर्व्ड ये देख लीजिए 89, 88 वाले का सिलेक्शन हुआ है, ओबीसी में भी 88 और एससी एसटी में तो 84 तक चला गया। ये देखिए आप, सबसे कम कट ऑफ ही आप मान के चलना। यहाँ पे हो सकता है एक दो स्टेट इससे भी कम कट ऑफ वाले निकल जाए, क्योंकि अभी जो रिमेनिंग स्टेट है उनका रिजल्ट आना बाकी है। तो यहाँ पे असम की मैं बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पे अभी जो सेकंड मेरिट लिस्ट निकलने वाली है वो हो सकता है 80 के आसपास निकले, हो सकता है 85 के आसपास या 84 के आसपास जनरल ओबीसी की अगर बात की जाए, और जो लास्ट में आते आते तो आपकी 60-70% वालों का भी सिलेक्शन हो जाएगा। तो अगर असम से है आप तो बिल्कुल सेफ मान के चलना, 60-70 वाले भी यहाँ पे आराम से सिलेक्शन पा लेंगे। दोस्तों वहीं एक और स्टेट में आपको बता देता हूँ, पंजाब आप देख लीजिए और उस हिसाब से आइडिया लगाइए सेकंड लिस्ट में आपका कितने परसेंट पे कट ऑफ पे सिलेक्शन होगा। तो यहाँ पे आप देखिए, चाहे कोई सी भी कैटेगरी हो, यहाँ पे आपको अंक जो परसेंटेज है 100% दिखेंगे। देख रहे हो आप, यहाँ पे नीचे स्क्रॉल कर लेता हूँ, पूरा नीचे जा रहा हूँ, पूरा का पूरा। यहाँ पे तीन सौ चौरासी बच्चों का सिलेक्शन है, जिसमें से कि सभी के 100% है। तो पंजाब की कट ऑफ आप सोच लेना, आपके सेकंड मेरिट लिस्ट थर्ड हो या 10 हो या 11 हो, कितनी जा सकती है। अगर 70% पे आप उम्मीद लगा के बैठे हो तो आज ही एग्जिट मार लेना, कोई सिलेक्शन नहीं होगा आपका, ये ध्यान रखना।
दोस्तों अगर बात की जाए यहाँ पे गुजरात वाली, गुजरात की फर्स्ट लिस्ट आप सभी ने देख ली होगी, चेक भी कर लिया होगा। जो रिमेनिंग स्टूडेंट है जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ उनको मैं यहाँ पे कट ऑफ बताने जा रहा हूँ। यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके आप आएंगे, गुजरात में भी आप इसका सिनेरियो देख लीजिए। यहाँ पे 2000 से ज़्यादा बच्चों का सिलेक्शन हुआ है और जो कट ऑफ है अनरिजर्व्ड वाली 88 के आसपास है, वहीं एससी वाली 86 के आसपास है। ओबीसी की यहाँ पे आप ये मान के चलना जो कट ऑफ है वो एक तरीके से कैटेगरी वाइज प्लस यहाँ पे डिपेंड करता है आपका डिवीज़न कौन सा है, किस डिवीज़न में आपका सिलेक्शन हो रहा है। तो ये आपकी जो कट ऑफ रहेगी ये मान के चलना आप यहाँ पे 80 के आसपास भी अगर आपके आते हैं या 85 के आसपास भी अगर आपके हैं तो आप बिल्कुल सेफ हैं। अगर मैं बात करूँ एस सी एस टी से लेके ओबीसी जनरल तक। वहीं अगर बात की जाए 10 मेरिट लिस्ट जो लास्ट फाइनल मेरिट लिस्ट आने वाली है तो आप 70-80% के आसपास भी, 65-70 के आसपास भी आप मान के चलना आपका सिलेक्शन हो सकता है, चांसेस पूरे पूरे हैं। तो ये रीजन वाइज यहाँ पे डिपेंड करता है, जैसे कि मैंने आपको अलग जो अदर महाराष्ट्र सर्किल वाला या फिर बात करें असम सर्किल वाला ये बताया है, उस हिसाब से बता रहा हूँ। पंजाब में हाई कट ऑफ किस हिसाब से बताइए, क्योंकि वहाँ पे पोस्ट बहुत कम है, उसके हिसाब से कम कट ऑफ वहाँ पे जा ही नहीं सकती, ज़्यादा ही जाएगी। वीडियो के अंत में दोस्तों मैं आपको बता दूं, रिमेनिंग जो स्टेट है उनकी मेरिट लिस्ट 5 दिन के अंदर अंदर अनाउंस हो जाएगी। इस चैनल के माध्यम से मैं सबसे पहले आपको बता दूंगा कि रिजल्ट क्या गया है, रिमेनिंग स्टेट का कितने परसेंटेज पे सिलेक्शन हुआ है। अभी ये मान के चलना 25 से 30, मैक्स 30 से पहले पहले ही आपकी मेरिट लिस्ट आ जानी है, फर्स्ट मेरिट लिस्ट जो भी रिमेनिंग स्टेट है। सेकंड मेरिट लिस्ट की अगर बात की जाए तो आपका डीवी डेट यहाँ पे आ चुका है, कितने क्या है जो भी सिलेक्शन हुआ है बच्चों का, तो 5 सितंबर के बाद में कभी भी सेकंड मेरिट लिस्ट जारी की जा सकती है, ये ध्यान रखना आप। इसके अलावा जो भी इंफॉर्मेशन आती है इस चैनल के माध्यम से हम आपको देते रहेंगे। कट ऑफ का सिनेरियो मैंने बता दिया है, निश्चित रहिए 10 से 11, कम से कम बता रहा हूँ, 10 से 11 के आसपास मेरिट लिस्ट आएगी और ये मेरिट लिस्ट समय के साथ में आती रहेगी, यानी कि ज़रूरी नहीं है एक साथ ही निकले, हो सकता है यहाँ पे थोड़ा सा आपको 2-3 महीने का समय लग जाए या 4-5 महीने का समय लग जाए, लेकिन जो कट ऑफ परसेंटेज है वो हमेशा हर कट ऑफ के साथ में कम होती जाएगी। और ये कट ऑफ यहाँ पे मान के चलना आप किसी स्टेट में 60% तक भी जा सकती है, तो निश्चित रहिए सिलेक्शन आपका श्योर है।